दोस्तों मेरा नाम है सैयद परवेज़। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए। दोस्तों कुछ लोग AasteenCutting करते हैं, यानी कि Sleeves Cutting करते हैं, उसमें करते हैं गलतियां। गलतियां ये करते हैं कि वो एक ही साइज़ की Sleeves Cutting कर देते हैं, ऊपर से जो डाउन करते हैं वो। मगर होता क्या है, इसमें थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ता है। वो क्या करना पड़ता है, जैसे कि एक होता है डीप नेक और एक होता है छोटा नेक, ठीक है। यानी कि एक होता है चार, साढ़े चार, पाँच इंच का नेक की गहराई और एक होते हैं डीप नेक जो आप सात आठ इंच तक कटिंग करते हैं। जो डीप नेक होते हैं उसकी जो Sleeves Cutting होती है, यानी कि यहाँ से डाउन एरिया होता है, वो कुछ अलग तरीके से कटिंग किया जाता है। और जिसका नेक कम गहरा होता है चार पाँच इंच का, उसका ये डाउन एरिया अलग तरीके से कटिंग किया जाता है। आप देखते होंगे यहाँ पर जो आर्म होल में झोल आती है, उसका कारण यही है कि लोग एक ही तरीके से कटिंग कर देते हैं। कोई ढाई इंच का निशान लगाता है तो कोई तीन इंच का निशान लगाता है। तो चलिए आज आपको मैं इस वीडियो में ये सिखाने वाला हूं कि कौन से नेक में किस तरीके से हमें स्लीव्स को कटिंग करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर लिया है मैंने कपड़ा और दोनों अलग अलग Sleeves Cutting करने के लिए मैंने दो पीस लिए हैं, ये देखिए, ठीक है। तो हम एक पीस को हटा देते हैं एक तरफ को और हम एक पीस यहाँ ले लेंगे, ठीक है, जिस पे हमें आपको समझाना है। अब दोस्तों आप ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने पीस लिया, डबल फोल्ड है, ये देखिए ये डबल फोल्ड है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे एक निशान, ठीक है। निशान लगाने के बाद इसको कटिंग कर लेंगे। ये हमने कपड़ा सीधा कर लिया। उसके बाद में जो भी आपकी स्लीव्स की लंबाई हो उस लंबाई के अकॉर्डिंग आप वो आप रख लें। जैसे मैं यहाँ रखूँगा सोलह इंच, ठीक है, और इस निशान को बिल्कुल सीधा सीधा कर लूँगा इस तरीके से, ये देखिए। और दूसरा लेना है हमें सवा इंच मार्जिन के लिए, आप चाहें तो उसको डेढ़ इंच या एक इंच भी ले सकते हैं। और जैसे नीचे का मुंह है तो वो हम ले लेना है दस इंच। दस इंच का हाफ करेंगे हम, होता है पाँच इंच यानी फाइव इंच। और उसके अलावा हम लेंगे सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। आप दोस्तों मैं जो ये कटिंग बता रहा हूँ ना स्लीव्स की, ये बता रहा हूँ आपको डीप नेक यानी कि जो बड़े नेक होते हैं उसके लिए। तो आप जो यहाँ से लेंगे ना इस तरीके से, तो जैसे कि हमें तीन इंच लेना होता है इसका ये वाला हिस्सा यहाँ से, ठीक है, यहाँ से हम डाउन करते हैं स्लीव्स को, तो हम लेंगे साढ़े तीन इंच, क्योंकि आधा इंच यहाँ पर हमारा सिलाई मार्जिन चला जाएगा। तो यहाँ पर हम लगा देते हैं साढ़े तीन इंच पे एक निशान, ये हमने लगा दिया। उसके बाद में यहाँ पर लेंगे हम ढाई इंच। ये छोटी छोटी बातें हैं जिसका आपको ध्यान रखना होगा। यहाँ पर देखो इस तरीके से हमें एक निशान लगा देना है। जो भी आपका आर्म होल हो वो आर्म होल आप इस तरीके से रख लें यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि हमारा कुर्ती का हमने जैसे आर्म होल रखा छः इंच, ठीक है, तो हम यहाँ पर रखेंगे आठ इंच इस तरीके से, ठीक है। ये आपका बिल्कुल फिक्स आएगा। और यहाँ से इस तरीके से हमें निशान लगा देना है, ये देखिए।
मैंने आपको एक बार फिर बता दूं, ये मैं कटिंग कर रहा हूं डीप नेक के लिए, जो बड़े गले होते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पर स्केल लेंगे, शेप फंटी, और इस तरीके से यहाँ पर रखेंगे और निशान लगा देंगे। दूसरा निशान हमें यहाँ लेना है सवा इंच या डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन, ये वाला। अब हम इस स्लीव्स को कटिंग कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से कटिंग करना है, यहाँ से इस तरीके से लेके जाना है ये, ठीक है। और यहाँ से इसको कट कर लेंगे। ये हमने कट कर लिया। यहाँ पर देखो एक लगाएंगे हम छोटा सा कट, और एक कट हम यहाँ लगाएंगे, और एक कट आपको ना इस जगह भी लगा लेना है, जिससे हमें पता चलेगा कि यहाँ से हमें इसका पौन इंच का इसमें से गैप निकालना है, ठीक है। तो गैप कैसे निकालेंगे, इसको इस तरीके से रखेंगे, ये देखिए ये हमने रख लिया, और यहाँ से हम पौन इंच का एक गैप निकालेंगे, क्योंकि हमारे ये फ्रंट में चढ़ता है, जिससे हमारे आर्मोल में झोलना है, फिटिंग अच्छी बैठे, इसकी वजह से हमें यहाँ पौन इंच का गैप निकालना होता है। ये देखिए, तो दोस्तों ये हमने कटिंग कर दी अपने डीप नेक के लिए। अब हमारे जो छोटे नेक होते हैं, जैसे क्या नाम है चार इंच, साढ़े चार इंच, पाँच इंच, उनके लिए हमें यहाँ पर कितनी ये चीज़ रखना होगी, ये आज की इस वीडियो में देखें। तो इसको हटा देते हैं हम एक तरफ। अब हमने लेना है यहाँ पर दूसरा कपड़ा। अब हमने ये दूसरा पीस ले लिया, ठीक है। ये भी देखो डबल फोल्ड है इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है। अब मैं आपको सीधा सीधा बताऊंगा। सबसे पहले ऊपर से इसको बिल्कुल सीधा कर लेता हूं इस तरीके से। ये हमने इसे सीधा कर लिया। सीधा करने के बाद जो भी आपकी स्लीव्स की लंबाई हो वो आपको ले लेना है। आप चाहें तो ऊपर से पूरा नाप लें या आधा इंच का यहाँ मार्जिन दे दें, सिलाई मार्जिन। अगर आप पूरा नापें यहाँ से तो आपकी जो भी लंबाई, जैसे कि यहाँ सोलह इंच, तो आप ले लें साढ़े सोलह इंच, क्योंकि हमारा ऊपर सिलाई मार्जिन जाएगा। उसके बाद आप नीचे जो भी लेना चाहें एक इंच डेढ़ इंच मोरी में लौटने के लिए, वो आप एक्स्ट्रा ले लें ये वाला हिस्सा, ठीक है। आप जैसे मान लें आपकी मोरी है यहाँ पर ग्यारह इंच, तो ग्यारह का हाफ ले लें, होता है साढ़े पाँच इंच, ठीक है। और यहाँ पर सवा इंच ले लें एक्स्ट्रा मार्जिन। अब बात आती है तो यहाँ की ऊपर की बात है, बस ऊपर के अगर आप पॉइंट समझ जाएंगे ना तो आप अपनी स्लीव्स को अच्छी तरीके से कटिंग कर पाएंगे। यहाँ से देखो हमने लिया डीप नेक में हमने लिया था साढ़े तीन इंच, जो आधा इंच में सिलाई मार्जिन चला जाता और तीन इंच यहाँ पर इसका डाउन एरिया रह जाता। अब हमें यहाँ पर जो छोटे नेक हैं उनके लिए हमें लेना होगा यहाँ पर साढ़े चार इंच, जबकि चार इंच हमारा ये कंप्लीट रह जाएगा, क्योंकि आधा इंच हमारा यहाँ पर सिलाई मार्जिन चला जाएगा। बस ये छोटी सी बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर इस तरीके से एक निशान लगा दें और निशान लगाने के बाद में यहाँ पर एक निशान लगाएं ढाई इंच का, और ढाई इंच का लेने के बाद में जो भी आपका आर्मोल हो वो आप अब इसका आर्मोल का निशान लगा दें और यहाँ पर डेढ़ इंच यहाँ पर ले लें या सवा इंच, और इस तरीके से निशान लगा लें।
और यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन दे दें। ये एक्स्ट्रा मार्जिन देना बहुत ज़रूरी होता है, कभी आपको ढीला टाइट करना हो ना तो यहाँ से आप आराम से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको इस जगह से इस तरीके से शेप देंगे, ये देखिए, और इसको कर लेंगे कटिंग। ये हमने कटिंग कर लिया, यहाँ पर कट लगाएंगे, यहाँ पर एक कट लगाएंगे, और जो ढाई इंच वाला निशान है ना, यहाँ से हम इस तरीके से भी कटिंग कर सकते हैं। एक तो तरीका बताया मैंने आस्तीन को ओपन करके बिल्कुल, ठीक है। और यहाँ हम एक पल्ला उठाएंगे और दो एक संग काट रहे हैं तो आप यहाँ पर दो पल्ले उठाएंगे और इस तरीके से यहाँ पर पौन इंच का कपड़ा निकाल देंगे इस जगह से, ठीक है। और यहाँ लगा देंगे कट, जिससे हमें पता चले कि हमारा यहाँ पर ये फ्रंट में चढ़ेगा। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो जो आपको पसंद आई होगी। अगर आपने कुछ भी सीखा है तो प्लीज़ कमेंट्स करके बताएं। आपको अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और अगर चैनल पर पहली बार आएँ प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.